हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो फाइनली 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 आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने सब्जेक्ट Pharmaceutical Analysis की यूनिट फिफ्थ। अब देखो, इसकी चार यूनिट हमारी ऑलरेडी Cover है, तो उन सबका जो भी आपको देखना हो सारा कुछ यूट्यूब पर अवेलेबल है फ्री में। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो या आप सर्च करके नॉर्मली देख सकते हो। अब बात करें हम अपने यूनिट फिफ्थ के बारे में, तो इसका नाम हमारा है Electrochemical Methods of Analysis. अब ये जो हमारी पूरी यूनिट है इसके अंदर टोटल हमारे तीन पार्ट्स आते हैं, जिसमें पहला हमारा आता है Conductometry, और इस पार्ट को आज की इस वीडियो में हम कंप्लीटली Cover करने वाले हैं, यानी कि Conductometry आज हमारा खत्म हो जाएगा। Then second हमारा इसमें आता है पोटेंशियोमेट्री और थर्ड हमारा आता है पोलरोग्राफी। अब ये तीनों के तीनों ही पार्ट हमारे उतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब बराबर इंपॉर्टेंट है और टेन मार्क्स में डायरेक्टली एग्जाम में आ सकती है। और एक और बात कि ये तीनों ही टॉपिक हमारे थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड है, मतलब आप अभी फ़र्स्ट सेमेस्टर में हो, वैसे पहले Analysis हमारी लार्जर सेमेस्टर में थी, तो उस हिसाब से आपके लिए थोड़ा सा टफ पड़ सकता है ये। लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट बोलूँगा कि आप वीडियो को जब देखना शुरू करो ना, तो स्टार्टिंग में अगर कोई चीज़ समझना है तो बस आप देखते रहो, एंड में पहुँचते पहुँचते आपके सारे के सारे डॉट कनेक्ट हो जाएंगे और आपको ये टॉपिक है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, जैसे मूवी का क्लाइमैक्स होता है उसी तरह। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। तो चलो यहाँ स्टार्ट करते हैं, लेकिन पहले हम समझते हैं इस पूरे यूनिट का, यानी कि बिल्कुल इनिशियल से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा वर्ड क्या है, Electrochemical Methods of Analysis. तो Analysis हम नॉर्मल जानते हैं, अब यहाँ पे नई चीज़ हमारी क्या आई है, इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड। अब ये एक्चुअल में क्या है इसके बारे में समझते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं इस वर्ड को उठा लूँ सीधे इलेक्ट्रोकेमिकल को, तो इलेक्ट्रोकेमिकल वर्ड हमारा दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला हमारा आता है इलेक्ट्रो एंड सेकंड हमारा आता है केमिकल। तो इलेक्ट्रोकेमिकल में हमारी दो चीज़ें मिली हैं, एक हो गई इलेक्ट्रो से इलेक्ट्रिसिटी और केमिकल से हो जाती है हमारी केमिकल रिएक्शन। अब ये एक्चुअल में क्या फंडा है, तो देखो नॉर्मल हम जब Titration पढ़ रहे थे, अब तक आपने इतना पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा तो कोई बात नहीं, आपको फिर भी समझ आ जाएगी। तो यहाँ पर Titration में हम नॉर्मली क्या कर रहे थे, एक हमारा था टाइट्रेंट और एक हमारा था एनालाइट, और इसकी कंसंट्रेशन को हमें पता लगाना होता था। तो जब ऊपर से हमारा सॉल्यूशन यहाँ गिरता था तो ये सॉल्यूशन हमारा इसके साथ रिएक्शन करता था, और रिएक्शन के बाद हमारे यहाँ पे एक मतलब एंड पॉइंट मिलता था, हमको सारा कुछ पता चल रहा था। तो ये एक्चुअल में थी हमारी केमिकल रिएक्शन, कि यहाँ पर एक केमिकल हमारा ऊपर से गिर रहा है और नीचे वाले केमिकल के साथ रिएक्ट कर रहा है, तब जाके हमें एंड पॉइंट अपना मिल रहा है। लेकिन ये जो हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल है इसमें हमारी दो चीज़ें हैं, यानी कि एक तो हमारा केमिकल है, यानी कि नीचे वाला तो हमारा केमिकल सब्सटेंस है, लेकिन ऊपर हमारा केमिकल की जगह क्या आ जाता है, इलेक्ट्रिसिटी आ जाती है, और इलेक्ट्रिसिटी हमारी अप्लाई की जाती है यहाँ पर इलेक्ट्रोड के थ्रू। यानी कि जो हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड है उसमें कुछ इस तरह का सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। यानी कि इस फंडे में आपको क्या समझना है कि मान लो नीचे हमारा एक बीकर ले लिया हमने और इसके अंदर हमारे केमिकल सॉल्यूशन भरा हुआ है, इसको हम एनालाइट बोल देते हैं, यानी कि इसके बारे में हमको पता लगाना है। और ऊपर हम टाइट्रेंट की जगह यहाँ पे लगा देते हैं दो इलेक्ट्रोड। अब ये इलेक्ट्रोड एक्चुअल में क्या करेंगी, ये हमारी करंट को पास करती हैं। अब जैसे नॉर्मल आपके घर पे जो पंखे चल रहे हैं, आपकी लाइटें जल रही होंगी अभी, या कोई भी मोबाइल का चार्जर वगैरह करते हो, तो हर जगह पे हमारी बिजली यूज़ होती है, करंट यूज़ होता है, इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है। उसी तरह की हमारी इलेक्ट्रिसिटी यहाँ जुड़ती है।
अब अगर आपको थोड़ी बहुत भी नॉलेज होगी तो आपको पता है कि मान लो इस तरफ हमने एक बैटरी लगा दी, या मान लो यहाँ पे हमारा एक स्विच बोर्ड है, ठीक है, और एक वायर हमारा इधर से गया, एक वायर इधर से गया, और यहाँ पे हमारा मान लो एक बल्ब लगा दिया हमने, ठीक है। तो जब तक ये वायर हमारा इस पे जाके कनेक्ट नहीं होगा हमारा बल्ब जलेगा नहीं, यानी कि ये पाथ हमारा पूरा करना जरूरी होता है। लेकिन अब मैं क्या करूँ, इस पाथ को मान लो मैंने यहाँ से और यहाँ से इस वायर को मैंने तोड़ दिया, तो अभी यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक सर्किट हम, हमारा जो सर्किट है यहाँ पे वो कंप्लीट नहीं है और इस वजह से हमारा जो बल्ब है वो यहाँ पे जलेगा नहीं। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पे या तो कोई वायर जोड़ देंगे आपस में, जिससे क्या होगा ये सर्किट पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमको एक ऐसी चीज़ चाहिए जिससे थ्रू हमारा जो है करंट पास हो जाए। तो नॉर्मली हम यहाँ पर क्या करते हैं कि इसी तरह का एक पूरा सर्किट तैयार कर देते हैं कि मान लो यहाँ पर हमने दो इलेक्ट्रॉड रखनी, एक हमारा नेगेटिव चार्ज वाला एक पॉजिटिव चार्ज वाला है, और इन दोनों इलेक्ट्रॉड में यहाँ पर हम अपना करंट पास कर देते हैं। लेकिन ये सर्किट हमारा पूरा नहीं होता, क्यों? क्योंकि ये दोनों इलेक्ट्रोड आपस में कनेक्ट नहीं है। तो इनके ये किसमें पड़ी है, हमारे एक सॉल्यूशन के बीच में पड़ी है सॉल्यूशन, ठीक है, नॉर्मल हमारे केमिकल सॉल्यूशन है। अब क्या होता है, अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा तो हमारा कई बार सुना होगा कि अगर पानी में हमारा करंट मतलब पास हो जाता पानी की तरह, तो इसी तरह के कुछ हमारे केमिकल सॉल्यूशन होते हैं और हर सॉल्यूशन की अपनी एक अलग प्रॉपर्टीज होती है कि वो कितने करंट को कितना पास करेगा। अब जैसे मान लो यहाँ पर हम नॉर्मल पानी भर दें, ठीक है, और इनको दूर कर दें तो करंट हमारा स्लो पास होगा। लेकिन यहीं पर हमारा एक अलग सॉल्यूशन, जैसे मान लो एच हो गया या कोई और सॉल्यूशन कर दें तो ये करंट हमारा तेज़ी से पास हो जाता है। तो इस तरह हमारा ये करंट पूरा आदान प्रदान चलता है। तो एक तरह से हमारा जो यहाँ पे सॉल्यूशन है वो क्या कर रहा है, यहाँ पे एक पाथ कंप्लीट कर रहा है, यानी कि पानी की तरह हमारा करंट इधर से उधर पहुँच रहा है और इस तरह से हमारा ये पूरा पाथ कंप्लीट हो जाता है और तब जाके हमारी यहाँ पे पूरी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है। तो यहाँ पर बेसिकली हमारा बस इंट्रैक्शन हो रहा है, एक हमारे इलेक्ट्रॉन है जो इलेक्ट्रिसिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और एक हमारा एनालाइट सॉल्यूशन है जो केमिस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि केमिकल सॉल्यूशन को, और इसीलिए इन दोनों को मिला के हम Electrochemical Cell बोल देते हैं। और जब इसका यूज़ हम Titration वगैरह में करते हैं या किसी चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए करते हैं तो इसी को हम बोल देते हैं Electrochemical Methods बोल देते हैं। यानी कि बस आपको सिंपल इतना फंडा समझना है कि यहाँ पर एक तरफ इलेक्ट्रिसिटी है और दूसरी तरफ हमारा केमिकल सॉल्यूशन है। अब क्वेश्चन आता है कि ये पास हमारा करता कैसे है। तो एग्जाम्पल के लिए मान लो मैंने यहाँ पर ले लिया एक एच सी एल सॉल्यूशन, ठीक है, नॉर्मली। अब एच सी एल सॉल्यूशन को अगर हम डिसोसिएट करें तो हमारा ये एच पॉजिटिव आयन और सी एल नेगेटिव आयन में टूट जाता है। ओके, सिंपल सा फंडा है। अब देखो ये हमारा पॉजिटिव, ये नेगेटिव है, तो अब अगर आपको एक देसी फंडा पता हो कि पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ जाता है और नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ जाता है, तो ये पूरे सॉल्यूशन में क्या होगा, हमारे एच पॉजिटिव और C L negative, H positive और सी एल नेगेटिव आयन भरे पड़े हैं। तो अब क्या होगा, जितने हमारे पॉजिटिव वाले कंपाउंड हैं यहाँ एच पॉजिटिव, वो हमारे जाएंगे इस नेगेटिव की तरफ, ठीक है, और जितने सी एल नेगेटिव वाले वो हमारे इस पॉजिटिव की तरफ जाएंगे। और इसी तरह करके हमारे आयंस क्या होते हैं, मूवमेंट करते हैं, यानी कि इधर से इधर जा रहा है कोई, इधर से इधर जा रहा है, इधर से इधर जा रहा है, और इन्हीं मूवमेंट की वजह से हमारे जो करंट है वो यहाँ पे पास होने लगता है और तब जाके हमारी जो पूरा इलेक्ट्रॉड का सर्किट है वो कंप्लीट हो जाता है और इसी वजह से हमारी इलेक्ट्रिसिटी जो है जी जनरेट होने लगती है। और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं हमारे ये Electrochemical Methods या फिर Electrochemical Cell.
तो अब अगर यहाँ पे कोई क्वेश्चन आता है तो आपको ये वाला भी पूरा फंडा बताना पड़ेगा। अगर इनके ऊपर आ जाता है तो आई होप आपको इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड तो पता चल गया होगा कि इसमें मेनली क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी और केमिकल रिएक्शन मिलकर काम करती हैं और इसी केमिकल रिएक्शन की वजह से हमारा करंट बन रहा है। यानी कि एक तरह से बोला जाए सिंपल भाषा में तो केमिकल सॉल्यूशन यानी कि केमिकल एनर्जी हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। केमिकल एनर्जी थी और ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई और इसी को इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड बोला जा रहा है। तो ये मेनली अब इसमें हमें मेन Conductometry के बारे में पढ़ना है, जिसके अंदर हमारा Introduction पढ़ना है इसका, फिर एक Conductivity cell के बारे में पढ़ना है, फिर Conductometric Titration के बारे में पढ़ना है, उसकी कुछ एप्लीकेशन देखनी है। तो एक एक करके हम सभी टॉपिक को यहाँ पे Cover कर लेंगे। बाकी इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड के बारे में मैंने यहाँ सिंपल लिख दिया कि इसमें इंटरेक्शन होता है हमारे इलेक्ट्रिसिटी और केमिकल रिएक्शन के बीच में, और ये आप एक डायग्राम बना देना, ये हमारी दो इलेक्ट्रॉन है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। तो सॉल्यूशन के अंदर मान लो एच सी एल है तो एच पॉजिटिव हमारा इधर चला जाएगा और सी एल नेगेटिव हमारा इधर चला जाएगा, और ये मेनली हमारे करंट पोटेंशियल और इन चीज़ों को मीजर करने के लिए देखा जाता है। तो सिंपल सा फंडा कि मान लो हमने यहाँ पे ये केमिकल रिएक्शन हुई तो इस केमिकल रिएक्शन ने कितना करंट जनरेट किया। मैंने बोला ना हर सॉल्यूशन की अपनी अलग एबिलिटी है, कोई ज़्यादा करंट पास करेगा, कोई कम करंट पास करता है। तो हम वही चीज़ हम मेजर कर लेते हैं कि इस सॉल्यूशन ने कितना करंट पास कर दिया। तो हम यहाँ पे ये चेक भी कर सकते हैं कि हमने कितना करंट बनाया, कितना पोटेंशियल किया, कितना चार्ज हुआ, ये सब चीज़ें हमारे यहाँ पे डिपेंड करती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे तीन मेथड थे, तो हम अपना पहला Conductometry को अब यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो अब तक जो आपने पढ़ा था उसको भूलना मत, क्योंकि वही वाला फंडा हमारा इस Conductometry में भी काम आएगा, क्योंकि ये भी एक्चुअल में हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड का ही एक टाइप होता है। तो Conductometry को अगर सिंपल बोलें तो it is the measurement of conductivity of a solution due to mobility of cations and anions toward respective electrode. अब मैं पहले आपका एक डाउट क्लियर कर दूं, हमारे कैटाइंस और एनाइंस क्या होते हैं और हमारे कैथोड और एनोड क्या होता है। तो यहाँ पे चार बातें आपको याद रखनी है। आप नॉर्मल याद रख लो कैथोड और एनोड को। तो ये कैथोड और एनोड हमारे इलेक्ट्रॉन है जो हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं। तो कैथोड, कैथोड से आपको याद रखना है, कैथोड मतलब काटा, तो काटा मतलब नेगेटिव चार्ज, यानी कि जो नेगेटिव वाला होता है उसको हम क्या बोल देते हैं, कैथोड बोल देते हैं इलेक्ट्रॉन। और जो पॉजिटिव वाला होता है उसको हम ऑब्वियसली बात है एनोड बोल देते हैं, यानी कि ए फॉर एडिशन करना है तो एनोड हो गया। अब जो कैटाइन और एनाइन है वो जस्ट इनका उल्टा होता है, यानी कि कैथोड के पास आएगा हमारा कैटाइन और एनोड के पास हमारे आते हैं एनाइन। अब आपको मैंने एक बेसिक फंडा बता दिया कि नेगेटिव के पास आता है पॉजिटिव और पॉजिटिव के पास आता है नेगेटिव। तो ये हमारे कैथोड है, कैथोड काटा नेगेटिव है तो इसके पास आएंगे पॉजिटिव, यानी कि कैटाइंस हमारे हो जाते हैं पॉजिटिव और ये हमारा पॉजिटिव है anode, anode for A for addition, तो एनोड के पास हमारे आते हैं एनाइन, तो एनाइंस हमारे हो जाते हैं नेगेटिव। तो बस यही फंडा है कि आपको ये प्लस माइनस जो मैं बोल रहा हूँ कैथोड काटा और एनोड एडिशन, तो ये आपको सिर्फ इलेक्ट्रोड के ऊपर अप्लाई करना है। तो कैथोड काटा, इलेक्ट्रोड नेगेटिव, एनोड ऐड किया, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, और पॉजिटिव के पास आएगा नेगेटिव और एनाइड एनोड के पास आते हैं एनाइंस और कैथोड के पास आते हैं कैटाइंस। तो बस इस तरह से आपको चार बातें याद रखनी है, कैथोड नेगेटिव, एनोड पॉजिटिव। अब कैथोड के पास आए हमारे कैटाइंस, तो कैटाइंस हो गए हमारे पॉजिटिव क्योंकि ये नेगेटिव थे, और एनाइंस हमारे आए एनोड के पास, तो एनाइन हमारा पॉजिटिव था तो एनाइंस हो गए नेगेटिव। तो कैटाइंस पॉजिटिव, एनाइंस हमारे नेगेटिव। इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, आप चाहो कैसे भी इसको बस याद कर लो क्योंकि ये आपकी चीज़ बहुत आगे भी ज़िंदगी भर काम आएगी।
तो इन्होंने सिंपल ये बोला कि यहाँ पर जो Conductometry है इसमें बस हम मेजरमेंट करते हैं कंडक्टिविटी का, और कैसे करते हैं, जो हमारा इलेक्ट्रिक सिंपल फंडा जहाँ समझ लो कि ये जो करंट हमारा बन रहा है, जो मैंने आपसे बोला कि हमारा जो पॉजिटिव चार्ज है पॉजिटिव हो जाएगा नेगेटिव का, नेगेटिव का पॉजिटिव का, तो ये जो मूवमेंट हुआ इसकी वजह से यहाँ पे एक करंट जनरेट हो रहा है, करंट जनरेट हो रहा है। तो इसी करंट को यहाँ पर हम कंडक्टिविटी बोल देते हैं। कंडक्टिविटी मतलब किसी की ताकत की वो कितना करंट पास कर सकता है, तो यहाँ पर हम इसकी कंडक्टिविटी बोल देते हैं। इसी कंडक्टिविटी को मेजर करते हैं हम इस Conductometry के अंदर। और ये कंडक्टिविटी हमारी आई क्यों, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो एनाइंस और कैटाइंस हमारे जो आइंस थे सॉल्यूशन के अंदर, वो हमारे यहाँ पर क्या हो रहे हैं, ट्रांसफर हो रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह, यानी कि पॉजिटिव वाले नेगेटिव, नेगेटिव वाले पॉजिटिव। तो इसी वजह से जो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट हो रहा है उसी करंट को मेजर करते हैं हम इस Conductometry के अंदर। सिंपल सा फंडा, आई होप आप समझ गए होंगे कि हमारा जो कंडक्टिविटी है उसको मेजर कर रहा है। कंडक्टिविटी क्या है, जो हमारा करंट जनरेट हुआ, नन अदर देन जो करंट जनरेट हुआ, जनरेट क्यों हुआ, हमारे ये एनाइंस जो मूव किए पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ, नेगेटिव पॉजिटिव, इसी की वजह से हमारा करंट जनरेट हुआ। तो उसी करंट को हम मेजर करते हैं इस Conductometry के अंदर। सिंपल सा फंडा है। अब इसको मेजर करने के लिए हमारा एक इंस्ट्रूमेंट होता है, इसको हम बोलते हैं Conductometry बोलते हैं, कंडक्टोमीटर बोलते हैं सॉरी। तो ये हमारा पूरा फंडा Conductometry मेजर करते हैं कंडक्टिविटी को, और इस इंस्ट्रूमेंट को हम बोलते हैं कंडक्टोमीटर, और इस कंडक्टिविटी को ही हम कंडक्टेंस नाम से भी जानते हैं, यानी कि कंडक्टेंस एक्चुअल में हमारा करंट हो गया एक तरह से। तो कंडक्टेंस के बारे में मैंने यहाँ पे लिखा है कि ये हमारा एबिलिटी है किसी भी सॉल्यूशन की कि वो कितना करंट पास कर पा रहा है। अब जैसे मान लो यहाँ पे था हमारा, तो ये सॉल्यूशन हमारा क्या कर रहा है, इस करंट को पास कर रहा है, यानी कि इसने इसको पास सर्किट को पूरा कर दिया, हमारा इलेक्ट्रिक करंट यहाँ बहने लग गया। तो ये सॉल्यूशन कितने करंट को बह रहा है, यानी कि कितने करंट को ये पास कर रहा है, उसी को हम इसके कंडक्टेंस बोल देते हैं, यानी कि एबिलिटी बोल देते हैं। अब एग्जाम्पल मान लो कि मैं यहाँ पर एक लोहे या लोहे का वायर वायर कनेक्ट कर दूँ इन दोनों में, तो वो तो फटाफट इसको पूरा मतलब पास कर देगा सर्किट को, तो उस लोहे के वायर का कंडक्टेंस बहुत हाई हो जाएगा क्योंकि वो तुरंत इसको पास कर रहा है। लेकिन जो हमारा ये है कंडक्टेंस है वो एक्चुअल में सॉल्यूशन की एबिलिटी है, यानी कि जो सॉल्यूशन यहाँ लगा है जो इसको पास कर रहा है। अब इसका एक फॉर्मूला होता है जो आप याद कर लो, conductance is equal to one upon resistance. अब रेजिस्टेंस का सिंपल मतलब क्या होता है, रोकथाम, यानी कि रोक। अब ये सॉल्यूशन में अगर आप देखोगे तो इसमें रोकथाम कितनी है, यानी कि जितने ज़्यादा मान लो इन इलेक्ट्रॉन को मैं दूर कर दूं, बहुत दूर कर दूं, तो यहाँ पे करंट हमारा और दूर हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करने में यहाँ पे ज़्यादा टाइम लगेगा। तो एक्चुअल में यहाँ पे करंट क्या हुआ हमारा रुक गया, तो रेजिस्टेंस मैंने एक डेवलप कर दी। तो इसी रेजिस्टेंस जितना कम होगा हमारा करंट उतना ज़्यादा होगा। अगर इन दोनों इलेक्ट्रॉन को पास कर दूँ तो करंट फटाफट, और आपस में टच कर दूँ तो तुरंत हो गया। तो रेजिस्टेंस हमारा सिंपल सा फंडा है कि ये करंट जो बह रहा है इसको रोकने के लिए जो हमारी चीज़ें हैं या डिस्टेंस है या कुछ भी है, वो जितना ज़्यादा होगा करंट हमारा उतना कम होगा, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो रेजिस्टेंस ज़्यादा करंट हमारा कम हो गया, और रेजिस्टेंस कम तो करंट हमारा ज़्यादा हो गया। तो सिंपल सा एक डेफिनेशन याद कर लेना, कंडक्टेंस को जी या कई जगह हम सी से भी डिनोट करते हैं, is equal to one upon R. ये फंडा बस याद कर लेना। बाकी ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। बाकी जो कंडक्टेंस है वो हमारा तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला हमारा आता है कंसंट्रेशन ऑफ आइंस, यानी कि अब देखो यहाँ मैंने जो बोला कि ये सॉल्यूशन है इसके पास हमारे आइंस, क्योंकि एच सी एल है डिसोसिएट हो गया एच पॉजिटिव सी एल, तो ये हमारा अनआयोनाइड है और ये हमारा आयोनाइड, मतलब ये हमारे आइंस है। तो ये आइंस हमारे जितने ज़्यादा होंगे किसी भी सॉल्यूशन में, आइंस हमारे जितने ज़्यादा होंगे हमारी जो कंडक्टेंस है वो उतनी ही ज़्यादा होगी, यानी कि उतनी ही अच्छी तरह से वो चलती रहेगी। तो कंसंट्रेशन ऑफ आइंस पे ये ज़्यादा डिपेंड करता है।
अब ये फंडा आप याद रखना क्योंकि ये आगे Titration में आपके काम आएगी। मैंने क्या बोला, कंसंट्रेशन हमारी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है कि कोई आयंस हमारे कितने ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट है। सेकंड हमारी मोबिलिटी ऑफ आयन, अब जो आयंस हमारे यहाँ प्रेजेंट है वो कितना मूवमेंट कर रहे हैं, पता चले कुछ कुछ एच पॉजिटिव या मान लो ये है कोई एन ए, मान लो जैसे एग्जांपल बताता हूँ, ये हमारा एक पॉजिटिव है और एक हमारा एन ए पॉजिटिव होता है, तो इसकी कंडक्टेंस हमारी इससे कम होती है, यानी कि ये हमारे कम मूवमेंट करेंगे और एच हमारे ज़्यादा करते हैं। तो अगर एच सी एल का सॉल्यूशन है तो उसमें करंट ज़्यादा होगा, वहीं अगर एन ए वाला कोई सॉल्यूशन है तो उसमें करंट थोड़ा सा कम होगा। तो सिंपल सा फंडा हो गया। फिर टेम्परेचर भी हमारा डिपेंड करता है, अगर मैं इनको हीट प्रोवाइड कर दूँ, आपको बताया जाए अगर ज़्यादा हीट करेंगे तो हीट में पार्टिकल हमारे डिसोसिएट हो जाते हैं, तो ये हमारे और ज़्यादा मूवमेंट करेंगे, तो हमारे ये टेम्परेचर पर भी डिपेंड करते हैं। तो तीन चीज़ों पर ये डिपेंड करते हैं। पहला हमारा कंसनट्रेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सेकंड उनकी मोबिलिटी की जो आयंस है कितने मूवमेंट कर रहे हैं, और थर्ड हमारा उसका टेम्परेचर हो गया। अब मेन प्रिंसिपल हमारा Conductometry का सिंपल सा क्या है कि इसके अंदर क्या होगा कि जो आयंस हमारे केमिकल सेल्स या फिर इस पूरे, इस पूरे को हम केमिकल सेल बोल देते हैं, तो इसके अंदर जो हमारे आयंस प्रेजेंट है वो कितने, मतलब जितने ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट है तो वही हमारे इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करने में रिस्पॉन्सिबल है। सिंपल हमारा तो बस सिंपल था Conductometry का प्रिंसिपल यही है कि जो हमारा ये आयंस है ये जब मूवमेंट कर रहे हैं तो इसी की वजह से हमारा करंट फ्लो कर रहा है, और जो करंट फ्लो कर रहा है उसको हम मेजर करते हैं। तो सिंपल सा फंडा यहाँ पे हो गया, ठीक है। बाकी एग्जांपल मैंने एक लिख दिया यहाँ पे एच सी एल वाला, जो मैंने यहाँ बस एक एग्जांपल आप पकड़ के हर तरफ चलोगे ना तो आपको याद भी रहेगा और आप कनेक्ट भी कर पाओगे। तो एच सी एल में एच पॉजिटिव हमारा देखो पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव कैथोड की तरफ जाएगा, और ये सी एल नेगेटिव नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव एनोड की तरफ जाएगा। सिंपल सा फंडा हमारा हो गया। अब यहाँ पर हम कुछ टर्म समझ लेते हैं जो हमारे लिए जरूरी है Conductometry में समझने के लिए। तो पहला हमारा आता है ओम्स लॉ, सेकंड आता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, और थर्ड आता है स्पेसिफिक Conductivity. वैसे कभी कोई रोल नहीं है लेकिन दो नंबर में कभी आ सकता है। तो ओम्स लॉ के बारे में अगर बात करें तो सिंपल क्या है, जो हमारी कंडक्टेंस है या Conductometry है वो हमारे ओम्स लॉ को फॉलो करता है। अब ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या है कि द स्ट्रेंथ ऑफ करंट, यानी कि जो हमारा करंट इसमें बह रहा है वो डायरेक्टली मतलब प्रोपोर्शनल होता है पोटेंशियल डिफरेंस के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टेंस के। अब इस पोटेंशियल डिफरेंस को आप नॉर्मल समझो, मान लो कि यहाँ पर हमारे घर पे मतलब बिजली आ रही है नॉर्मल वाली, जैसे इन्वर्टर डाउन होता है ना तो धीरे लाइट आपने देखी होगी अभी बहुत स्लो हो जाती है, लेकिन वहीं पर एकदम लाइट आ जाए तो हमारी बिजली बहुत तेज चलने लगती है। तो वही यहाँ बताया कि जो यहाँ पे करंट हमारा पास हो रहा है और जो इसमें है, तो ये पोटेंशियल डिफरेंस हमारा जितना ज़्यादा होगा हमारी मूवमेंट उतनी ज़्यादा हो जाएगी। क्योंकि सिंपल सा फंडा मान लो कि जैसे आपने देखा होगा जब जनरेटर वगैरह लगा देते हैं, कभी हाई वोल्टेज की कोई लाइट सप्लाई करते हैं तो हमारी बिजली बहुत तेज़ आने लगती है। तो बस इतना समझ लो, ज़्यादा डीप में नहीं जाना। तो ये पोटेंशियल डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा हमारा करंट हमारा उतना ज़्यादा फ्लो करेगा, क्योंकि करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सेकंड इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रेजिस्टेंस के, तो ये तो हम जानते ही हैं कि रेजिस्टेंस मैंने आपको बता दिया, हम इसको ज़्यादा दूर कर दें या बीच में कुछ अवरोधक लगा दें, कुछ ऐसा लगा दें जो इसके करंट को रोके, तो हमारा करंट स्लो हो जाएगा। तो सिंपल सा फंडा है कि इन्वर्सली होता है रेजिस्टेंस के, तो इसको फॉर्मूले में होता है current is equal to V upon R. V हमारा वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस हो गया, या इसको ई से भी हम डिनोट कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपको फॉर्मूला याद कर लो। सेकंड हमारा स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है, तो इसमें सिंपल सा क्या है कि हमारा एक रेजिस्टेंस है जो हमने देखा कि कितना इसको मतलब रोकने की क्षमता।
वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है हमारी लेंथ की और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की। अब इसका मतलब यहाँ पे सिंपल था क्या है कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारी लेंथ की, यानी कि सिंपल था है कि हमारे लेंथ जितनी ज़्यादा होगी, जैसे मैंने आपको बोला ये हमारे यहाँ पे है, एक वायर मैंने यहाँ मान लो कनेक्ट कर दिया तो हमारा कम दूरी पे तो करंट एकदम जा रहा है, लेकिन मैं इसको और दूर कर दूँ, मैंने उठा के यहाँ रख दिया तो मेरा वायर की लंबाई होगी इतनी। अब इतने वायर में करंट जल्दी पास होगा कि यहाँ से यहाँ तक इतने वायर में करंट जल्दी पास होगा, ऑब्वियसली बात है छोटे वाले में। तो ये है कि लेंथ जितनी ज़्यादा होती है हमारा रजिस्टेंस यानी कि करंट रोकने की क्षमता उतनी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो वही यहाँ बताया कि रजिस्टेंस हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के, यानी कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमारा कितना कम होगा, जो यहाँ पे जैसे ये चौड़ाई है तो ये जितना कम होगा हमारा उतने अच्छे से करंट पास होगा। तो ये इनको मिला के डायरेक्टली एल लेंथ के और inversely area of cross section, इन दोनों को मिला दिया तो एल अपॉन ए आ गया, और यहाँ मिलाया तो कांस्टेंट हमारा आ गया स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, और इसी को हम इस तरह लिख सकते हैं। तो ये हमारी स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है। आपको न्यूमेरिकल वगैरह कभी नहीं आएंगे ज़िंदगी में, तो ये बस आप ऐसे ही याद कर लो। ये हमारी स्पेसिफिक कंडक्टिविटी है तो इसको हम कप्पा से डिनोट करते हैं, और ये हमारा इन्वर्स होता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का, तो इसका उल्टा कर दो ये। आप चाहो तो आप इसकी जगह ये वैल्यू उठा के रख सकते हो, आपका ये पूरा कप्पे की वैल्यू आ जाएगी। तो ये तीन टर्म्स है, नॉर्मली कभी दो नंबर में आए तो आपके काम आ सकते हैं। तो अब पढ़ते हैं हम यहाँ पर Instrumentation ऑफ Conductometry. अब अगर किसी के मन में अब तक ये डाउट आ गया हो कि सर Conductometry में एक्चुअल में कर क्या रहे हैं, तो वो जब इसकी Titration करेंगे ना तब आपको यहाँ समझ आएगा। बस इतना आप समझ गए कि हम करंट को मेजर करते हैं, कैसे करते हैं, वो आपके लिए आगे एक सस्पेंस, मैंने बोला ना एंड में क्लाइमैक्स की तरह आपके सामने सारा कुछ खुल के आ जाएगा। तो इंस्ट्रूमेंटेशन के अगर बारे में बात करें तो इसको नॉर्मली हम कंडक्टोमीटर बोलते हैं, और ये हमारा वेट स्टोन ब्रिज सर्किट पे डिनोट करता है। ये आपने अगर फिजिक्स वगैरह में कभी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं है, बस एक फॉर्मूला इसका वही है, conductance equal to one upon resistance. इसका कोई रोल नहीं है यहाँ पर, बस आपको याद करना है, ठीक है। तो याद कर लो, क्योंकि जब आप प्रैक्टिकल करोगे तब ये, और आजकल मशीन आ गई ना ऑटोमेटिक, तो सारा फंडा हो जाता है। अब जो इंस्ट्रूमेंटेशन है इसमें मेनली हमारे तीन चीज़ें आती हैं। पहला हमारा है Conductivity cell, दूसरा हमारा बीकर है, और तीसरा हमारा मैकेनिकल स्टडी डिवाइसेस है। अब ये हमारी क्या है, तो ये आपको यहाँ पे डायग्राम में सारा कुछ दिख जाएगा। तो अब मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ। तो ये हमारा है कंडक्टिविटी मीटर जो यहाँ पे दिख रहा होगा, ये हमारा एक बीकर है, और बीकर के अंदर जो हमारा ये सॉल्यूशन भरा है इसको हम बोल देते हैं एनालाइट सॉल्यूशन, जो यहाँ पे ये भरा हुआ है, और ये साथ में हमारा लगा हुआ है ब्यूरेट। अब यहाँ पर ये हो गया हमारा एनालाइट सॉल्यूशन और ये ब्यूरेट लगा होता है। अब ये क्यों लगा होता है, ये जब वर्किंग बताऊंगा तो आप समझ जाओगे। और नीचे लगा होता है एक मैग्नेटिक स्टिरर। मैग्नेटिक स्टिरर का मतलब होता है इसको घुमाने वाला, ठीक है। और ये हमारा है पूरा Conductivity cell और ये पूरा मीटर हो गया। और यहाँ पर डिजिटल डिस्प्ले है, क्योंकि आजकल ये नॉर्मल हो गया, आपको कुछ नहीं करना, इसमें फिट करोगे ना यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको इसकी रीडिंग आने लगेगी, तो इसी से आपको सारी कहानी पता चल जाएगी। ये पावर सोर्स है और इसमें हम एसी करंट अप्लाई करते हैं, यानी कि जो अल्टरनेट करंट सीधा बोलते हैं, और यानी कि जो डायरेक्ट बिजली वाला करंट होता है, बैटरी वाला यूज़ नहीं करते हैं, उसको हम एसी पावर सप्लाई बोल देते हैं, वो यहाँ पे लगा देना, ठीक है। ये रेंज है, आपको जो जैसी यूज़ करनी हो, मतलब ये अलग अलग सॉल्यूशन के लिए अलग अलग रेंज हम सिलेक्ट करते हैं। और ये कैलिब्रेटर है, जो मतलब जब इसको यूज़ करते हैं तो पहले कैलिब्रेट करेंगे कि हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वो सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये सारी बात आप समझ गए। अब नॉर्मल समझो कि एक्चुअल में यहाँ पे होता क्या है पूरा, ठीक है। तो अभी मैं आपको बता देता हूँ।
तो देखो अब यहाँ पर क्या होगा कि हमें जो सॉल्यूशन चाहिए, यानी कि मान लो जो हमें एनालाइट सॉल्यूशन है जिसके बारे में सब पता लगाना है वो हम इसमें भर देते हैं। अब एग्जांपल के लिए मान लो मैंने यहाँ पे एच सी एल भर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर हम ब्यूरेट भरते हैं, अब सॉरी ब्यूरेट में हम यहाँ पर अपना टाइट्रेंट भरते हैं जिससे हम यहाँ पे Titration करवाते हैं। अब ये Titration एक्चुअल में यहाँ पे वर्ड क्यों आ गया, क्योंकि यहाँ पर हम Titration कराएंगे और इस Titration की वजह से करंट हमारा यहाँ पे जनरेट होता है उसको हम यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारे दो काम हो जाएंगे, Titration भी हो जाएगी और हमें कंडक्टिविटी को भी मेजर कर लेंगे। और इसीलिए इस पूरे को हम क्या बोल देते हैं, Conductometric Titration भी बोलते हैं। यानी कि अगर आपके लिए क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो जरूरी नहीं है कि सिर्फ Conductometry लिखकर आ जाए, आपके लिए लिखकर आ सकता है Conductometric Titration के ऊपर लिखो यहाँ पे, तो इसके कुछ ग्राफ भी है वो मैं आगे ऐड कर दूंगा, पता भी इतना समझ लो। तो ये हमारा ब्यूरेट पूरा स्टैंड और यहाँ पे हम सॉल्यूशन भरते हैं और जो ऊपर सॉल्यूशन भरा जाता है वो मेनली हमारा होता है बेस, यानी कि कोई भी हमारा एन ओ एच हो जाए कोई भी, और जो नीचे भरते हैं वो हमारा मेनली क्या होता है, एसिड होता है। तो ये Conductometric Titration मेनली हम जो है एसिड बेस Titration में ही मतलब इस्तेमाल करते हैं। अब सारी समझो फंडा यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे कोई भी हम इंडिकेटर का यूज़ नहीं करते अलग से, क्योंकि यहाँ पर जो कंडक्टोमीटर है एक्चुअल में इसको हम एज अ इंडिकेटर की तरह यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो अब समझो सारी कहानी क्या है कि मान लो यहाँ पे मैंने एच सी एल भरा, ठीक है, ध्यान से सुनना सारा सारा। तो जब एच सी एल भरा तो इसके डिसोसिएट हो गए एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव में, तो एच पॉजिटिव हमारा यहाँ जा रहा है मान लो नेगेटिव की तरफ और सी एल नेगेटिव हमारा पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पे एक करंट जनरेट हो रहा है। तो इनिशियल पे हम क्या करेंगे, पहले इस पूरे इंस्ट्रूमेंट को कैलिब्रेट कर लेंगे, यानी कि ठीक से काम कराए या नहीं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें जब ये एनालाइट सॉल्यूशन में इस पूरे Conductivity cell को डिप कर देंगे, जिसके पास हमारी दो इलेक्ट्रॉन है, और जब ये पूरा डिप हो जाएगा तो यहाँ पे हमारा करंट जनरेट होगा जो हम यहाँ पे रीडिंग ले लेंगे, ठीक है। तो जब हमारी यहाँ पे रीडिंग आ जाएगी उसके बाद अब हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पे ऊपर से यानी कि ब्यूरेट से यहाँ पे हम धीरे धीरे करके डिप डिप करके क्या करेंगे, यहाँ पे Titration शुरू करेंगे। और जब Titration होगा तो यहाँ से हमारी जब गिरेगी तो ऑब्वियसली बात है ये हमारा एच सी एल है और ये हमारा बेस है। बेस में मान लो एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ एन ओ एच का, तो जब ये हमारा ऊपर से गिरेगा तो यहाँ से हमारा Na पॉजिटिव है और ऊपर से हमारा OH नेगेटिव है, ये आके इसके साथ रिएक्ट करेगा। और जब ये रिएक्ट करेगा तो OH नेगेटिव हमारा इसके साथ जाके क्या करेगा, पानी बना देगा, और Na पॉजिटिव और इधर ये बचेगा HCl बचेगा, तो ये आपस में इंटरेक्शन करेंगे। और इस पूरे Titration की वजह से क्या होगा, ये इलेक्ट्रिक करंट हमारा चेंज हो जाएगा। क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि हर एक सॉल्यूशन की अपनी अलग एबिलिटी होती है कि वो कितना करंट पास करेगा। HCl अलग पास कर रहा था और जो ऊपर से हमारा ये नया सबस्टांस बनेगा ये अलग करंट पास करेगा। तो अब क्या होगा, धीरे धीरे यहाँ पे हमारा क्या होगा, एकदम करंट चेंज होने लगेगा। अब एंड पॉइंट कैसे पता लगता है, तो एकदम से क्या होगा, यहाँ पे रीडिंग आप जैसे नॉर्मल अगर मैं एक एग्जांपल के लिए रीडिंग बताऊँ, मान लो यहाँ पे 140 रीडिंग आ रही है तो धीरे धीरे बढ़ेगी, 141, फिर 140 रही, आप ऊपर से ड्रॉप गिराते जा रहे हो 140 रही, फिर एकदम 142 हो गई, 143 हो गई, एकदम ना शार्प चेंज आएगा। यानी कि आपको मान लो एकदम से देखा कि यहाँ पे रीडिंग हो गई 148, यानी कि चलो मान लो 150 हो गई, एकदम रीडिंग आपने देखी 150 हो गई नॉर्मल, 142 तो चल चल 150 हो गई। उसके बाद क्या होगा, ये मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, आपको लैब में करना हो तो इसी तरह आएगा। अब उसके बाद धीरे धीरे देखोगे फिर 150 हो गई, अब फिर धीरे धीरे 151, एक सौ बावन, फिर एक सौ तिरपन, धीरे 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 धीरे। तो इस तरह आपने यहाँ दिया देखा एकदम शार्प एंड आए यहाँ पे, यानी कि एक सौ पचास पे। तो ये एक्चुअल में रीडिंग हो जाएगी, इसको आप समझ लेना कि ये आपका एंड पॉइंट है। और इसके आपके ग्राफ बनेंगे तो आप इस तरह इसके ग्राफ वगैरह बना सकते हो। तो इस तरह पूरी Conductometry हमारी यहाँ पे काम करती है। इसका पूरा इंस्ट्रूमेंट आपको लैब वगैरह में आप अपने सर से बोलना, सर एक बार जरूर करवाओ, आपको वहाँ पर दिख जाएगा। तो आई होप आपको ये पूरी Titration एक्चुअल में समझ आ गई होगी। और इस कंडक्टिव मीटर का क्या रोल था ये भी समझ आ गया होगा कि यहाँ जो रीडिंग आती है बस आपको उसे नोट डाउन करना है, और जैसे ही इसमें एकदम बड़ा चेंज दिखे तो उसी चेंज को आपको एज अ एंड पॉइंट यहाँ पे समझ लेना है और वही रीडिंग आप लोगे और एंड में जब आप इसकी कैलकुलेशन करोगे आपको आंसर मिल जाएगा। ये ब्यूरेट है, धीरे धीरे नीचे सब गिरता रहता है। तो यही था पूरा हमारा Conductometric Titration के बारे में। और यहाँ पे अब हम थोड़ा सा इसके Conductivity cell के बारे में यहाँ पे पढ़ लेते हैं। तो जो हमारा Conductivity cell है ये हमारा एक ग्लास वेसल्स के अंदर होता है। इसमें दो इलेक्ट्रोड होती हैं, एक हमारी ये है, एक ये है, नॉर्मल फंडा है। अब जो इलेक्ट्रोड है वो हमारी प्लेटिनम की बनी होती है, यानी कि एक प्लेटिनम हमारा एलिमेंट है और इस पर प्लेटिनम ब्लैक की कोटिंग भी कर देते हैं, यानी कि ऊपर से ब्लैक कलर की हमारी पूरी कोटिंग होती है। और इस कोटिंग वजह से यहाँ पे क्या होता है, इसका एक सरफेस एरिया बढ़ जाता है और ये पोलराइजेशन से बचा लेता है। अब पोलराइजेशन का मतलब क्या है, कभी कभी आपने जब पानी की रॉड गर्म करने पे लगाई होगी कभी, तो आपने देखा होगा उसके बाद पानी के इस तरह के बबल्स आने लगते हैं, यानी कि ये मान लो एक रॉड है पानी गर्म करने वाली, तो इस पर इस तरह के बबल्स आने लगते हैं। तो वो क्या करेंगे, वो इस इलेक्ट्रोड को धीरे धीरे डीऑक्सीडाइज कर देंगे और इससे ये खराब हो जाएगा, तो हमारा रिजल्ट बिगड़ सकता है। तो जब हम इसके ऊपर एक प्लेटिनम ब्लैक की कोटिंग कर देते हैं तो ये पोलराइजेशन होना बच जाता है और इससे हमारा जो रिजल्ट है वो अच्छा आएगा, ख़राब नहीं आएगा, और जो मतलब शार्प एंड पॉइंट हमको चाहिए वो यहाँ पर मिल जाएगा। अब जो इलेक्ट्रोड है वो हमारे वन सेंटीमीटर स्क्वायर का मतलब पूरा होता है, जो इस तरह का होगा, जो इस तरह का पूरा बना हुआ तो वन सेंटीमीटर स्क्वायर के होते हैं ऊपर, और इसके अलावा इसकी डिस्टेंस आपस में दोनों की वन सेंटीमीटर के करीब होती है। अब ये हमारे तीन तरह के होते हैं, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, बस इसका डायग्राम मेन है और थोड़ा थोड़ा इनके बारे में मैंने लिखा हुआ है। लो कंसंट्रेशन जिसमें दो इलेक्ट्रोड हमारे प्रेजेंट होते हैं और ये प्लेटिनम के बने होते हैं, नॉर्मल यहाँ दिख रहा होगा, और ये डिप होते हैं एनालाइट सॉल्यूशन में। सेकंड हमारा है प्रेसिपिटेशन टाइप, तो इसमें बस हमारा एक ये मैग्नेटिक स्टिरर लगा होता है और ये क्या करता है, जैसे ये हमारे उन सॉल्यूशन के इस्तेमाल करता है जो प्रेसिपिटेट बनाते हैं, तो अगर प्रेसिपिटेट बन गए तो वो इन इलेक्ट्रोड के ऊपर जाम हो जाएगा, तो इसीलिए ये मैग्नेटिक स्टिरर यहाँ घूमता रहता है, इससे हमारे जो प्रेसिपिटेट है वो इनके ऊपर जाके चिपक नहीं पाते हैं, यानी कि अटैच नहीं हो पाएंगे, तो हमारे इलेक्ट्रोड अच्छी तरह से काम करते रहेंगे। तो इसको हम प्रेसिपिटेशन टाइप बोलते हैं। और थर्ड हमारा डिप टाइप है, तो ये पूरा इस तरह का होता है और इस पूरे को हम सॉल्यूशन के अंदर डिप कर देते हैं अच्छे से, तो ये पूरा हमारा इस तरह का होता है डिप साइड। तो तीन तरह के हमारे Conductivity cell होते हैं और इनके बारे में थोड़ा ही थोड़ा ज़्यादा आपको नहीं लिखना है, और ये सारा फंडा यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और ये और एक काम मैं आपको बताना भूल गया था, जो मैग्नेटिक स्टिरर है वो क्या करता है, सॉल्यूशन को मतलब इस तरह वाइब्रेट करता रहता है, और वाइब्रेट करने की वजह से क्या है, हमारे जो सॉल्यूशन है वो अच्छे से डिसोसिएट होते रहते हैं, और अगर कुछ प्रेसिपिटेट बनना होगा तो वो भी नहीं बनेगा, तो इनमें मूवमेंट होती रहती है और इसकी वजह से जो केमिकल रिएक्शन है वो हमारी बहुत अच्छे से हो पाती है।
अब अगर आपको याद हो, आप जब Titration करते थे, नॉर्मली जब हम यहाँ पे Titration करते थे, ऊपर से खोलते तो हम इस कॉनिकल फ्लास्क को भी हल्का हल्का हिलाते रहते थे ना इस तरह, जिससे हमें एंड पॉइंट अच्छे से दिखे, तो जिससे मिक्सिंग अच्छे से हो पाए। तो वही यहाँ पर इस मैग्नेटिक स्टर का काम है, क्योंकि ये पूरा हमारा इलेक्ट्रिकल है तो आप अपने हाथ पैर नहीं लगाते, इसके ऊपर रख दोगे ऑटोमेटिक ये इसको थोड़ा सा वाइब्रेट करता रहेगा, तो ये ऊपर से टाइट्रेंट जो गिरेगा तो इसके साथ अच्छे से मिक्सिंग होती रहेगी। तो ये पूरा हमारा फंडा यहाँ पे इस Conductometric सेल का आता है। अब इसके बारे में थोड़ा मैंने आपको बता दिया, लेकिन थोड़ा हम टेक्निकल टर्म में समझ लेते हैं। Conductometric Titration, तो ये मेनली हमारा क्या होता है कि हम एंड पॉइंट पता करते हैं इसके थ्रू, यानी कि Conductometric Titration बस सिंपल सा हम एक एंड पॉइंट पता कर रहे हैं अपनी कंडक्टिविटी मेजरमेंट करने के लिए। और ये मेजर कैसे करते हैं वो मैंने आपको एक कंक्लूजन बताई दिया कि यहाँ पे जो करंट हमारा है वो डिजिटल में लिख के आता था, जो मैंने आपको बताया कि एक सौ पचास है, इक्यावन बावन है, तो यही एक्चुअल में हमें मेजर करना होता है, वो हमने मेजर कर लिया इस कंडक्टोमीटर के थ्रू। तो यही एक्चुअल में इसका एक कंक्लूजन पार्ट था कि करंट हम इस तरह यहाँ मेजर कर सकते हैं। अब इसका प्रिंसिपल सिंपल सा फंडा यहाँ पे था कि जब एक आयन हमारा ऊपर से गिरेगा तो वो दूसरे आयन को यहाँ रिप्लेस करेगा, जो जैसे मान लो यहाँ पर है तो H पॉजिटिव है, ये NaCl है, तो जब ऊपर से NaCl हमारा गिर रहा है, यहाँ पे Na आ रहा है, तो ये H पॉजिटिव वाले आयन को रिप्लेस कर रहा है और NCl यहाँ पे NaCl साल्ट बना रहा है। तो जब ये H पॉजिटिव को रिप्लेस कर रहा है तो उसकी वजह से यहाँ पे जो आयनिक कंडक्टेंस है, यानी कि जो यहाँ करंट जनरेट हो रहा था उसमें कुछ ना कुछ चेंज आएगा, और जो वो चेंज आएगा वो हमारे इस Conductivity सेल्स के थ्रू क्या करेगा, इस कंडक्टोमीटर की रीडिंग को चेंज करेगा, यानी कि करंट को चेंज कर रहा है। और उसी रीडिंग को हम यहाँ पर खुद से पढ़ लेते हैं, और जब एकदम बहुत ज़्यादा चेंज आता था उसको हम यहाँ पे एंड पॉइंट यहाँ पे पता कर लेते हैं। तो सिंपल इतना सा फंडा हमारे इस पूरे का था, और ये इसका यहाँ पे हो गया, मतलब प्रिंसिपल हो गया, ठीक है। और इसमें हमारा ग्राफ बनता है change in conductance upon volume of titrant, यानी कि यहाँ पर दो ही काम हो रहे हैं, एक ऊपर से हम यहाँ पे टाइट्रेंट ऐड कर रहे हैं और दूसरा हमारा जो यहाँ पे कंडक्टेंस थी यानी कि कंडक्टिविटी थी वो हमारी चेंज हो रही थी। तो इन दोनों के बीच में हमारे यहाँ पे ग्राफ बनता है जो आपको यहाँ दिख जाएंगे। तो ये हमारे ग्राफ चार तरह के बन सकते हैं। तो यहाँ पे चार तरह के ग्राफ बन सकते हैं और वो हमारे डिपेंड करते हैं कि हमने यहाँ पे टाइट्रेंट और ये सॉल्यूशन कौन सा लिया। तो अब यहाँ पर हमारा पहला आएगा कि मान लो हमने यहाँ पे स्ट्रॉन्ग, देखो हमेशा ऊपर हमें बेस लेना है जो टाइट्रेंट है और नीचे हमें एसिड लेना है। तो अगर हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऊपर स्ट्रॉन्ग एसिड ले लेते हैं और नीचे स्ट्रॉन्ग बेस ले लेते हैं, तब हमारा ग्राफ इस तरह का बनेगा। अब ये केवल आप चाहो तो सिर्फ ग्राफ बना के आ जाना, आपके लिए मोर देन इनफ है। थोड़े से मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है यहाँ पे कि जब हमारा स्टार्टिंग में करंट अच्छा खासा है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड में एच सी एल था, अच्छा खासा था, लेकिन जैसे जैसे हमारा ऊपर से NaOH इसमें ऐड होगा, हमारे ये न्यूट्रल की तरफ जाएगा, और जब न्यूट्रल की तरफ जाएगा तो हमारा जो करंट है वो यहाँ पे डाउन होगा, क्योंकि हमारे सॉल्यूशन न्यूट्रल हो गए, आयोनाइज हो गए। और मैंने आपको क्या बोला, हमारे आयन जितने ज़्यादा होंगे, पहला पॉइंट हमको क्या आता है, कंसंट्रेशन ऑफ आयंस पर ही हमारे डिपेंड करता है, यानी कि हमारे इनके बीच में आयंस जितने ज़्यादा होंगे हमारा करंट उतना ज़्यादा होगा। लेकिन जब हमारा H C L N O H आपस में मिल रहे हैं तो हमारे ये न्यूट्रल की तरफ जा रहा है, तो इस वजह से अब जैसे ही हमारा एंड पॉइंट आता है, यानी कि इक्विवेलेंस पॉइंट, जब हमारे एच सी एल और एन ए सी एल के दोनों के मोल बराबर हो जाते हैं तब वहाँ पर हमारा एक चेंज आएगा। और उसके बाद क्या होगा, अब अगेन हमारे NaOH ऊपर से गिरता जा रहा है, भाई Titration में क्या है, अगेन हमारा ऊपर से NaOH गिरता जा रहा है, तो जब NaOH गिरेगा तो हमारा NaOH का अमाउंट बढ़ जाएगा, तो जब NaOH का अमाउंट बढ़ जाएगा तो Na पॉजिटिव हमारा उसमें मिलेगा, और वो एन ए पॉजिटिव हमारा फिर से जो है कंडक्टेंस को बढ़ाता जाएगा। तो इसलिए इसमें हमारा ग्राफ बनता है, पहले ऊपर से नीचे गिरेगा फिर नीचे से ऊपर। तो strong acid versus strong base का ये ग्राफ है, इस तरह आप बना देना, वी बना देना, और ये बीच वाले को हम एंड पॉइंट बोल देते हैं। इसी तरह हमारा strong acid and weak base में क्या बनता है, पहले हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड है तो ऊपर से नीचे गिरेगा क्योंकि न्यूट्रल होगा सारा मामला, उसके बाद हमारा ये न्यूट्रल चलेगा। तो ये हमारा strong acid versus weak base है। आप इस तरह इनको याद रख लेना। इधर हमारा कंडक्टेंस जो ऊपर हमारा करंट है और ये हमारा वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट जो हम बेस ऊपर से ऐड कर रहे थे वो था, और इनकी रिएक्शन मैंने यहाँ बता दी, और ये आप देख सकते हो फ्री लाइन, इनकी वजह से ये पूरा ग्राफ हमारा बनता है। इसके बाद थर्ड हमारा होता है weak acid versus strong base. तो इसमें वीक एसिड है तो हमारा कंडक्टेंस स्टार्टिंग से ही क्या है थोड़ा सा डाउन रहता है क्योंकि एसिड हमारा वीक है, तो धीरे धीरे जैसे ही हमारा स्ट्रॉन्ग बेस गिरता है हमारा धीरे धीरे थोड़ा सा बढ़ेगा, लेकिन जैसे ही फिर से हमारा पूरा स्ट्रॉन्ग बेस आ जाता है हमारा एन ओ एच की वजह से करंट और तेज बढ़ जाता है। तो इस तरह का ग्राफ हमारा बनेगा वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस में। और लास्ट में हमारा बनता है वीक एसिड और वीक बेस में। तो इसमें क्या है देखो दोनों स्टार्टिंग में बीस होते हैं तो हमारी कंडक्टेंस बहुत ही ज़्यादा वीक होती है, थोड़ी सी शुरू होकर डाउन हो जाती है, लेकिन जैसे जैसे हमारा ऊपर से वीक बेस गिरता जाएगा हमारा ये करंट बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है, लेकिन एक इक्विवेलेंट पॉइंट के बाद ही हमारा सीधा चलता है। तो आप चाहो डायरेक्टली इन ग्राफ को इस तरह से याद कर सकते हो, यही पूरा फंडा था। अब इसके कुछ एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो ये मेनली हमारे वाटर जो पॉल्यूशन है, मेनली पानी को मतलब चेक करने में हमारे यूज़ होता है। तो जो नदियों के तालाबों के जो पानी है, झील के पानी है, उनको चेक करता है, जो पानी के रिजर्वायर हैं कि उसमें कोई पानी पॉल्यूशन है तो नहीं है। उसके बाद जो हमारे कुछ स्पेरिंगली सॉल्यूबल साल्ट्स होते हैं हमारे, तो A L C L three वगैरह ऐसे, तो उनकी सॉल्युबिलिटी को ये चेक करता है। इसके बाद एंटीबायोटिक के कुछ ट्रेसेस तो नहीं है उनको चेक करता है। और इसके बाद जो हमारा फ्रेश पानी है, ताज़ा पानी है, उसकी एल्कलिनिटी चेक करता है कि उसमें ज़्यादा वो क्षारीय तो नहीं है, यानी कि बेसिक ज़्यादा तो नहीं है। और इसके बाद जो हमारे डिस्टिल वाटर है या डी आयोनाइज पानी है उनको भी ये डिटरमाइन करता है, उनकी प्योरिटी को चेक करता है। तो ये कुछ हमारे इसके एप्लीकेशन थे। तो आई होप आपको ये पूरा Conductometry समझ आ गया होगा। तो Conductometry में बस सिंपल सा फंडा हम इतना समझे कि इसमें मेनली हम क्या करेंगे, अपने सॉल्यूशन की मदद से पूरे इलेक्ट्रिसिटी के करंट को चेक करते हैं, और करंट हमारा इनके इंस्ट्रूमेंट के अंदर यहाँ पे वैल्यू दिख जाती है। जो स्टार्टिंग में हमारी क्या होती है, एक मतलब नॉर्मल होती है, लेकिन जैसे जैसे हमारी Titration होगी ऊपर से सॉल्यूशन बढ़ेगा, आयनिक कंडक्टेंस चेंज होती है और यहाँ पे हमें चेंज दिख जाता है। तो ये वैल्यू को एक्चुअल में मेजर करते हैं पूरे के पूरे Conductometry में। तो आई होप आपको सारा का सारा फंडा समझ आ गया होगा। अब अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ बहुत नेक्स्ट वीडियो में। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताओ, वीडियो को लाइक करो, और इस तरीके से आपको सब समझ आ रहा है तो हमें थोड़ा सा अपनी फीडबैक वगैरह दे सकते हो, ठीक है। बाकी Conductometry की डेफिनेशन आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बतानी है। बाकी जय हिंद दोस्तों।